हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि एक Civil Engineer होता क्या है, what is civil engineer, कैसे हम एक Civil Engineer बन सकते हैं और एक Civil Engineer कितना कमाता है। तो इस पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अगर अच्छी लगे तो इसे लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले एक Civil Engineer होता क्या है। जैसे कि Civil Engineer का हम नाम लेते हैं तो ये ध्यान आता है कि सिविल इंजीनियर्स वो होता है जो बिल्डिंग्स बनाता है। जो भी कंस्ट्रक्शन हो रही होती है, आप बिल्डिंग्स बनता हुआ देखते हो, घर बनाता है या मैप बनाता है, वो Civil Engineer बनाता है। बट ऐसा नहीं है, केवल घर बनाना ही एक Civil Engineer का काम नहीं है, बहुत सारी चीज़ें हैं सिविल इंजीनियर्स में, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। सबसे पहले बात हम करते हैं कि Civil Engineering हम कैसे बन सकते हैं। तो सबसे पहले होता है आपका एक जूनियर Civil Engineering डिप्लोमा, जो आफ्टर टेंथ क्लास के बाद होता है, थ्री इयर्स का होता है ये, और किसी भी पॉलिटेक्निक कॉलेज में आप उसके एंट्रेंस एग्जाम को क्लियर करके ईजिली उसमें एंट्री कर सकते हैं। उसके बाद एक आता है सीनियर बोल सकते हैं उसको civil engineering course, BTech course, जो ट्वेल्थ के बाद होता है और फोर ईयर का इसका ड्यूरेशन होता है और इसके लिए आपको ट्वेल्थ में साइंस साइड होनी चाहिए। अच्छा, बीटेक करने के लिए आपके पास एंट्रेंस एग्ज़ाम है आई I T G का है, जिसे आप आई I T और एन आई टी में एग्ज़ाम एडमिशन ले सकते हैं, या फिर आप, अ, कुछ यूनिवर्सिटी हैं उनका खुद का अपना एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है, वो देकर जैसे कि जामिया, अलीगढ़, डी टी यू, इन सब में आप एडमिशन ले सकते हैं। कुछ प्राइवेट कॉलेजेस भी हैं जहाँ पे आप बीटेक में एडमिशन ले सकते हैं। बीटेक में एडमिशन लेने के बाद आपको चार साल का एक कोर्स कंप्लीट करना होगा, तब आप बीटेक Civil Engineer बन जाएंगे। बीटेक के बाद आता है एमटेक मास्टर डिग्री और पीएचडी रिसर्च पर्पस के लिए कोर्सेज हैं, post graduate and doctor degree. अब बात आती है कि Civil Engineer काम क्या करता है और कितना वो अर्न कर सकता है। तो देखिए, Civil Engineer केवल बिल्डिंग्स बनाने का ही काम नहीं होता। सिविल इंजीनियर्स की कई सारी ब्रांचें होती हैं, जैसे कि एक होती है स्ट्रक्चर इंजीनियर, जिसमें स्ट्रक्चर की बात होती है। अब वो बिल्डिंग का भी हो सकता है, ब्रिज का भी हो सकता है, किसी भी चीज़ का स्ट्रक्चर हो सकता है। Irrigation, transportation, geotech, soil, water resource, coastal ocean engineering, hydraulics, बहुत सारी इसकी ब्रांचेज हैं। ठीक है, तो हर ब्रांच का एक अपना अलग रोल होता है और अलग काम होता है। जैसे स्ट्रक्चर इंजीनियर में आपको क्या करना होता है, स्ट्रक्चर यानी कि किसी भी बिल्डिंग का स्ट्रक्चर डिज़ाइन करना होता है। किसी बिल्डिंग, एक छोटी बिल्डिंग हो सकती है, टॉल बिल्डिंग हो सकती है, या कोई आपका डैम हो सकता है, या फिर कोई आपका ब्रिज हो सकता है, तो वो होता है आपका स्ट्रक्चर इंजीनियर। इरिगेशन में आपको इरिगेशन से रिलेटेड काम करना होता है, ट्रांसपोर्टेशन में रोड हाईवे से रिलेटेड काम करना होता है, सॉइल फाउंडेशन में सॉइल फाउंडेशन के लिए काम करना होता है। तो इस तरह से बहुत सारे काम हैं। अगर आप देखोगे तो नाइन्टी परसेंट काम पूरे वर्ल्ड में जो आपने चारों ओर देखते हैं अपनी लाइफ में, वो सारा नाइन्टी परसेंट काम एक Civil Engineer ही करता है।
ठीक है, तो ये आपको पता चलेगा कि civil engineer का आप डिप्लोमा कोर्स कर सकते हैं आफ्टर टेंथ और ट्वेल्थ के बाद आप बीटेक कोर्स कर सकते हैं, उसके बाद एमटेक और उसके बाद पीएचडी भी कर सकते हैं। अब जैसे कि बहुत सारी चीज़ें, जैसे कि मैं एक स्ट्रक्चर इंजीनियर हूँ, तो स्ट्रक्चर इंजीनियर के लिए आपको स्ट्रक्चर की नॉलेज होनी चाहिए, कुछ सॉफ्टवेयर्स आने चाहिए स्ट्रक्चर को डिज़ाइन करने के लिए। सॉफ्टवेयर से डिज़ाइन होता है इसमें स्ट्रक्चर, और कुछ कोड्स आपको पता होने चाहिए, तब एक, आप एक स्ट्रक्चर इंजीनियर बन सकते हो। अब सवाल उठता है क्या फ्रेशर को जॉब मिल सकती है स्ट्रक्चर में? फ्रेशर को मिलना मुश्किल होता है पर नामुमकिन नहीं है, आप फ्रेशर भी जॉब पा सकते हैं और इसमें आप अपना कंसल्टेंसी भी खोल सकते हैं। आपको कुछ एक्सपीरियंस के बाद एक सर्टिफिकेट मिलेगा, आप उस सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिससे आप जो गवर्नमेंट टेंडर निकलते हैं आप उन पर भी आप अप्लाई कर सकते हैं, उन टेंडर्स के लिए भी। तो एक civil engineer अर्न कितना कर सकता है? तो civil engineer अर्न के ऊपर मैंने एक वीडियो भी बनाई है जिसमें डिफरेंट कंट्री में एक civil engineer की सैलरी क्या होती है, तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। वैसे मैं आपको बताता हूं कि ये एक स्ट्रक्चर इंजीनियर जो होता है, जो डिज़ाइन करता है कुछ एक्सपीरियंस के बाद, जिसने अपनी एक कंसल्टेंसी खोल ली है, उसमें कंसल्टेंसी में क्या होता है कि आपको एक बहुत बड़े ऑफिस की ज़रूरत नहीं होती, कुछ पीसी, कुछ एम्प्लॉय और खुद आप खुद आप अकेले भी काम कर सकते हैं छोटे मोटे प्रोजेक्ट। उसमें होता क्या है कि जो आर्किटेक्चर है वो आपको मैप देता है और आपको सॉफ्टवेयर और अपनी नॉलेज की बेस पे वो डिज़ाइन करके एक ड्राइंग शीट बनानी होती है और उस पर सारी डिटेल डालनी होती है कि बीम कहाँ पे होगा, कॉलम कहाँ पे, उसमें रेनफोर्समेंट कितना डलेगा, इस तरह से। और इसका जो पैसा होता है पर फुट स्क्वायर का पैसा होता है। मान लीजिए आपने एक, एक रुपये पर फीट स्क्वायर डिज़ाइन का प्राइस रखा हुआ है और आपके पास जो बिल्डिंग आई है वो टू लाख फीट स्क्वायर की बिल्डिंग है, और उसको डिज़ाइन करने में अगर आपने अच्छे से डिज़ाइन के पूरा टाइम उसको दिया तो लगभग दो दिन या तीन दिन में वो डिज़ाइन हो जाएगी, ज़्यादा से ज़्यादा एक हफ्ते में वो डिज़ाइन हो जाएगी और आपको मिल जाएंगे दो लाख रुपए। पर यहाँ तक पहुँचने के लिए आपको पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए कंसल्टेंसी का, आपके पास नॉलेज होनी चाहिए, तभी आप ये काम कर सकते हैं। Civil engineering में आप टीचिंग में भी जा सकते हैं और इसके अलावा आप रिसर्च भी कर सकते हैं, एम टेक कर सकते हैं, पीएचडी कर सकते हैं। तो ये था सिविल इंजीनियर्स के बारे में। और, और कोई भी आपका क्वेश्चन हो तो प्लीज़ कमेंट करना, शेयर करना ना भूलें।